जम्मू कश्मीर के राजौरी के कालाकोट के बाज़ीमल में यहाँ Dangri और कंडी में हुए आतंकी हमलों के मास्टरमाइंड आतंकी कारी को मार गिराया गया। ये जानकारी इस वक्त सामने आ रही है। कारी पिछले एक साल से राजौरी और पुंछ के इलाके में यहाँ हुए जो आतंकी हमले थे उसमें शामिल था और ये जानकारी सामने आ रही है, इसे मार गिराया गया है। ये खबर राजौरी में मारा गया लश्कर का टॉप कमांडर कारी, ये जानकारी सामने आ रही है। Dangri में हमले का मास्टरमाइंड मारा गया। रजत बोहरा जुड़ चुके हैं इस खबर पर और ज्यादा जानकारी के साथ। रजत, इस ऑपरेशन से जुड़ी और क्या जानकारी?
जी बिल्कुल, आपको बता दें कि एक बहुत बड़ी खबर जो है वो निकलकर सामने आ रही है।
जी।
Quari नामक आतंकी जो पिछले एक साल से लगातार जब पुंछ और राजौरी में हुए आतंकी हमले में जिम्मेदार था, उसे सुरक्षा बलों ने इस Bazimal encounter में जो है वो ढेर कर दिया गया है।
हम्म।
एक बहुत बड़ी कामयाबी। लगातार आपको बता दें कि इन्हीं जंगलों में, Bazimal के इन्हीं जंगलों में जो ऑपरेशन है वो लगातार जारी है और पूरे इलाके को सुरक्षा बलों ने यहाँ पर घेरा हुआ है। पर एक बहुत बड़ी कामयाबी, क्योंकि Dangri हमले में जो मासूम लोगों की जानें चली गई थी, सात लोगों की वहां पर जान चली गई थी मासूम लोगों की। और उसके अलावा अगर बता दें कि कंडी इलाके में भी पांच पैरा के जो हमारे जवान हैं वो शहीद हो गए थे।
जी।
और उसके बाद से लेकर लगातार सुरक्षा बलों को पूरी तरह से इस, इस आतंकी के तलाश थी और कोशिश यही की जा रही थी कि इसे जल्द से जल्द न्यूट्रलाइज किया जा सके। कल जब सुरक्षा बलों को एक स्पेसिफिक इनपुट के बाद इस तरह की जानकारी मिली कि इसी इलाके में, Bazimal इलाके में आतंकी छुपे बैठे हैं, उसके बाद से लेकर लगातार सुरक्षा बलों ने इस पूरे इलाके में जो है वो छानबीन शुरू की और पूरे इलाके को कॉर्डन करने के बाद जैसे ही आतंकियों के साथ जो है वो मुठभेड़ शुरू हुई, तब से ही लगातार जो आतंकियों से लोहा लेते हुए हमारे जो सुरक्षा बल के जवान हैं वो लगे हुए थे।
जी।
और उसमें जरूर हमारे चार बहादुर जवानों ने वीर वीरगति को प्राप्ति पाई है, पर कहीं ना कहीं एक बड़ी कामयाबी, क्योंकि क्योंकि ये वही आतंकी है जो लगातार राजौरी के कंडी और Dangri में।
रजत, आपको मैं रोक रही हूं क्योंकि Zee News जो ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहा है, आपको जानकारी दे दें कि ये लाइव एनकाउंटर की तस्वीरें नहीं है। ये तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं, जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये लाइव एनकाउंटर की तस्वीर नहीं है। रजत लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, जुड़े हुए एनकाउंटर के बाद उस जगह पर वहां पर पहुंचे हैं और वहां से इस वक्त वो रिपोर्ट कर रहे हैं कि किस जगह पर वो आतंकी कारी पिछले एक साल से छुपा था, जहां जवानों ने घेरा उसे और फिर मार गिराया। रजत, जानकारी कंप्लीट दीजिए।
जी बिल्कुल, इस समय हम आउटर कॉर्डन में ही लगातार मौजूद हैं। सीआरपीएफ और जेके एसओजी के जो जवान हैं वो लगातार इस इलाके को घेरे हुए हैं, क्योंकि आगे के कई सारे ऐसे इलाके या कई सारी ऐसी जो चुनौतीपूर्ण सिचुएशंस हैं उसे सेंसिटिव इंफॉर्मेशन होने की वजह से जी मीडिया जो है वो नहीं दिखाना चाहता, पर कहीं ना कहीं ये जरूर दर्शाता है कि पूरे इलाके को यहाँ पर सुरक्षा बलों ने जो है वो घेरा हुआ है। और कोशिश यही की जा रही थी कि ये टॉप आतंकी जो लश्कर ए तैयबा का एक टॉप कमांडर बताया जा रहा है, Dangri और कंडी में जो बड़े आतंकी हमले हुए थे जिसमें कि मासूम लोगों की जान चली गई, पांच पैरा के जो हमारे जवान हैं वो कंडी में शहीद हो गए थे, तभी से लगातार इस आतंकी की तलाश जो है वो की जा रही थी और इसका मारा जाना साफ तौर पर एक बड़ी कामयाबी है।
हम्म। रजत, पिछले एक साल से, मैं एक सेकंड आपको रोक रही हूं यहां पर, पिछले एक साल से कारी इन इलाकों में छुपा हुआ था। राजौरी और पुंछ के इलाकों में आतंकी हमले का मास्टरमाइंड था ये। ये अकेला तो होगा नहीं, इसके जो साथी हैं वो भी होंगे, क्योंकि एक पूरा नेक्सस काम कर रहा होता है, अलग अलग जगहों में इस तरीके से छुपते हैं और जिस जहां से आप रिपोर्ट कर रहे हैं जंगल का वो इलाका आप दिखा रहे हैं घाटी का कि कहां ये छुपा हुआ था, शरण लिए हुए था, तो क्या किसी और संदिग्ध को भी पकड़ा गया है या उन तक पहुंच पाए हमारे जवान, कोई और इस तरीके के सुराग मिल पाए हैं क्या?
जी बिल्कुल, आपको बता दें कि Dangri हमले के बाद एक नासिर अहमद नामक एक ओजीडब्ल्यू को सुरक्षा बलों ने जो है वो मेंढर इलाके से गिरफ्तार किया था और उसके बाद करीबन 200 ऐसे लोगों को, संदिग्ध लोगों को यहाँ पर उनको हिरासत में लेकर उनसे पूछताछ की गई थी, जो इन इलाकों में लगातार कहीं ना कहीं और कभी ना कभी किसी तरीके से आतंकियों के मददगार बने हैं। कभी कभी उनको लॉजिस्टिक प्रोवाइड करने में या फिर कई बारी उनको खाना पहुंचाने में या फिर कहीं ना कहीं बंदूक की नोक पर उनसे जो है वो आतंकियों ने जो है वो उनके जो माल मवेशी हैं वो छीने और ऐसे कई सारे संदिग्धों को सुरक्षा बलों ने यहाँ पर उन, उनसे पूछताछ की और उसके बाद अलग अलग जगह पर जो ऑपरेशन हैं वो चलाए जा रहे हैं। अभी भी जो ऑपरेशन चल रहा है, Quari के जो दो और साथी हैं वो भी इस इलाके में छुपे हुए हैं और सुरक्षा बलों को पूरी तरह से ये इनपुट है कि ये जो आतंकी हैं वो भी लगातार Quari के साथ पिछले एक साल से इन्हीं इलाकों में जो आतंकी हमले हुए थे उसमें शामिल थे। और बाटादुड़िया की अगर हम बात करें तो अक्टूबर 2021 की, उसमें भी हमारे करीबन नौ जवान जो है वो शहीद हुए थे। उसके बाद से लेकर लगातार इन इलाकों में तीन से लेकर चार अलग अलग जो टेररिस्ट ग्रुप्स हैं, जिसमें कि एक ग्रुप में चार से पांच टेररिस्ट जो डीजीपी, जो पूर्व डीजीपी हैं दिलबाग सिंह, उन्होंने भी कहा था कि इस इलाके में लगातार ये चार से पांच ग्रुप जो है वो घूम रहे हैं और ये पाकिस्तानी टेररिस्ट हैं, क्योंकि जम्मू कश्मीर में रिक्रूटमेंट पूरी तरह से खत्म हो चुकी है। जम्मू कश्मीर में इन्फिल्ट्रेट करने में पिछले करीबन एक साल में उन्हें नाकामिया नाकामयाबियां हासिल हुई हैं। इसीलिए लगातार अब आतंकियों की कोशिश थी जो पहले पुराने टेररिस्ट जो एक्टिव थे या किसी तरह से छुपे बैठे थे उन्हें यहाँ पर एक्टिव किया जाए और वही कारण है कि आज लगातार उन्हें ढूंढ ढूंढ कर उनकी बिलों से यहाँ पर निकाला जा रहा है, उन्हें ढेर किया जा रहा है और यही यही कारण है कि आज एक और बड़ी कामयाबी Quari के रूप में सुरक्षा बलों को मिली है। लश्कर तैयबा के एक टॉप कमांडर को सुरक्षा बलों ने यहां पर ढेर किया है।
जिस इलाके में इस वक्त आप मौजूद हैं, देखिए वहां इस वक्त सेना के जवान भी हैं।
Zee News.